मेरे प्यारे छोटे बच्चों को हरशता पांडे का प्यार भरा नमस्कार आज का हमारा पहला टॉपिक क्लास 6 में नोइंग आर नंबर्स जो की चाप्टर 1 है क्लास 6 का उसी से स्टार्ट कर रहे हैं उसका पहला टॉपिक कंपेरिंग नंबर्स वो हमको पढ़ना है तो चलिए शुरू करते हैं देखो मेरे पास यहाँ पर कुछ एक्जामपल्स लिखे हुए हैं जैसे 92, 392, 4456, 89,742 यह कुछ एक्जामपल्स लिखे हुए हैं तो आप लोगों को एक छोटी सी नॉलेज मैं देना चाहती हूँ जो आप लोगों को पता होना चाहिए देखो, once, tens, hundred, thousand, ten thousand अभी मैंने यहीं तक लिया हुए हैं digits तो इसी से स्टार्ट करते हैं देखो, यहाँ पर जो हमारा सबसे पहला एक्जामपल है यह है 92 का, ठीक है तो 92 में 2 किस प्लेस पर है, once की प्लेस पर है 9 किस प्लेस पर है, tens की प्लेस पर है ठीक है, तो यहाँ पर यह कितने डिजिट का नंबर बना count कर सकते हो, आप 1, 2 तो यह 2 digits का नंबर बना ठीक है, और उसके बाद 392 2 की, once की प्लेस पर 2 है tens की प्लेस पर 9 है 100 की place पर 3 है, कितने digit का number बना? 3 digit का उसके बाद 4456, ठीक है? यहाँ पर 1s की place पर 6 है, 10s की place पर 5 है 100 की place पर 4 है, 1000 की place पर 4 है, ठीक है? तो 4456, कितने digit का number बना? 4 digit का उसके बाद 89,742, कितने digit का number बना? 5 digit का तो आप मुझे बताओ, 2 digit का number greater होता है, 3 का, 4 का या 5 का? 5 का तो सबसे greatest number कौन सा हुआ? 5 digit वाला, जिसमें कहां तक चल गया? 1s, 10s, 100, 1000 and 10,000, ठीक है? तो यह 10,000 तक हमारा digit चला गया तो यह हमारा greatest हुआ, ठीक? यह हमारा greatest number हुआ smallest, smallest की बात करें तो 92, खाली 2 digit का number हुआ तो यह हमारा smallest number हुआ, ओके? इसी तरीके से और भी example आप लोग sort out करने की कोशिश करो, thank you